दिल्ली और पंजाब जीतने के बाद अब arvind kejriwal दूसरे राज्यों में सेंध मारने की तैयारी कर चुके हैं। नमस्कार, मैं नाजमिन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। जिस तरीके से विधानसभा चुनाव की चर्चा हो चुकी है, इस साल के अंत में विधानसभा चुनाव होने हैं। विधानसभा चुनाव को देखते हुए जहां सभी पार्टियां अपने आप को पहले पायदान पर देखती हैं, जहां वो देखती हैं कि वो भ्रष्टाचार से दूर हैं, जनता के लिए ईमानदार हैं, जनता के लिए कार्य करती हैं, वहीं एक और पार्टी है AamAdmiParty. AamAdmiParty ने जिस तरीके से अपनी ही पार्टी को ईमानदारी के तौर पर दिखाते हुए मनीष सिसोदिया और सत्येंद्र जैन की गिरफ्तारी को लेकर कई सवाल उठाए और काफ़ी कुछ कहा कि वो भ्रष्टाचारी नहीं है, लेकिन फिर भी उनको जेल में बंद किया गया है। इसी वजह से उन्होंने इस्तीफा भी दे दिया है पार्टी से। जिस तरीके से देखा जा रहा है कि AamAdmiParty को छ-, की छवि जो खराब करने के लिए विपक्ष लगा है, वहीं AamAdmiParty अपनी छवि को फिर से सुधारने के लिए और भी सर्वश्रेष्ठ बनाने की होड़ में भी लगा हुआ है। इसी के दौर में चलते हुए यहाँ पर MadhyaPardesh की बात करते हैं। MadhyaPardesh में भी विधानसभा चुनाव है और विधानसभा चुनाव को देखते हुए ही arvind kejriwal ने अपने आयोजन की, अपने रैलियों की शुरुआत कर चुकी है। जिस तरीके से वो कार्यकर्ताओं से संबोधन कर रहे हैं, आम जनता से जुड़ रहे हैं, अपने मुद्दों को रख रहे हैं, इस तरीके से उन्होंने ऐलान कर दिया है कि वो MadhyaPardesh में प्रदेश की 230 सीटों पर चुनाव लड़ेंगे और यहाँ पर कड़ाके की टक्कर देंगे। उन्होंने कहा है कि जिस तरीके से उन्होंने दिल्ली में तो जीत बना ही रखी है, जिस तरीके से वो अभी भी दिल्ली में सीएम बने हुए हैं, वो एक ही वजह है, आम जनता का प्यार और उनके द्वारा किए गए कार्य। मुफ्त बिजली, शिक्षा, स्वास्थ्य सुविधाओं को लेकर वो लगातार अन्य राज्यों में इसी मुद्दों को लेकर आगे जाते रहे हैं और इन्हीं मुद्दों के चलते भी वो जीतते हुए नजर आते हैं। खासकर वो अन्य राज्यों में पूरी तरह से जीत हासिल नहीं कर पाए हैं, लेकिन अपने संबोधन के जरिए और अपनी वोटिंग के जरिए वो कहीं ना कहीं अपने पांव जमा चुके हैं। पंजाब में जिस तरीके से उन्होंने अपनी बहुमत के साथ जीत हासिल की है, जिस तरीके से पंजाब में जोर शोर से AamAdmiParty है, जिस तरीके से दिल्ली में है, उसी तरीके से arvind kejriwal ने कहा है कि वो MadhyaPardesh में भी अपनी पार्टी बना सकते हैं, अपनी सरकार बना सकते हैं। सिर्फ प्यार चाहिए जनता का और इसलिए वो यहाँ की 230 सीटों पर चुनाव लड़ेंगे। उन्होंने कहा है कि इसकी ट्रेलर की भी शुरुआत हो चुकी है। जिस तरह से सिंगरौली में रानी अग्रवाल मेयर बन गई हैं, इसी तरह से पूरी फिल्म भी दिखाई जाएगी। विधानसभा चुनाव के दौरान AamAdmiParty MadhyaPardesh में भी अपनी माफ़ कीजिएगा, विधानसभा चुनाव में देखते हुए भी AamAdmiParty जोरों शोरों से तैयारियों में लग चुकी है और अपनी पार्टी को डंके की चोट पर जितवा के ही मानेगी। आपको क्या लगता है कि इस विधानसभा चुनाव में AamAdmiParty किस तरीके से दिखाई देगी? क्या वो अपनी जीत हासिल कर पाएगी? जिस तरीके से पंजाब और दिल्ली में AamAdmiParty का चलन चल रहा है, जिस तरीके से उनका दबदबा है, क्या वो अन्य राज्यों में भी ऐसी दबदबा दिखा पाएगी? आपको क्या लगता है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।